हाई, मैं हूँ संजीव त्यागी क्राइम पेट्रोल के और एपिसोर्ट के लिए सेट इंडिया को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अपनी एक सीमा होती है और तों के अलग संगर्श होते हैं पुर्शों की अलग चुनाओतियां होती हैं लेकिन ना कोई पुरुष और और ना कोई और पुरुष की जिन्दगी जी सकती है लेकिन इस केस की व्यथा आपको इस तरह हिला देगी कि आप यकीन नहीं कर पाएंगे कि क्या किसी की जिंदेगी का स्वरू इतना विक्राल भी हो सकता है ये बिस्तर की सिल्वटें ये तूटी चूडी के टुकड़े ये चपल ये पायल वो कमरे की खिड़की खिड़की से आने वाले तूफान का शोड़ और शोर के बीच है मौत की गहरी खामोशे लेकिन मैं सिर्फ एक जिन्दा लाश हूँ तुम्हे और लेता हूँ तो जिन्दा हो जाता हूँ मौत की तुम्हें की जाता हूँ गणो, गणो. जा हुआ? गणो, गणो. एक पोलिस ओफिसर होने के नाते, मैंने कई नाकुच यने चवा देने वाले कैसें सॉल्ट किये. मेरे काम करने के तरीके, मेरी बहदुरी के लिए मुझे बहुत से मैडल भी मिले. लेकिन कुछ केसे जैसे होते हैं किमेरे जैसे पुलिस एफिसर को भी सेलफ ड़वत में डाल देते हैं ये केस भी विल्टूल ऐसा ही था है इस केस की खु़ी वी कडियों को जोडतेः वक्त कई बार मेरे मन में इसमाल आया कि क्या मैं इस केस की गुत्थी को सुल्जा पाऊँगा? एक्शुली, ये केस अपने आप में इतना विचित्र था कि इस केस को केस स्टडी बना कर पुलिस अगैडमी के करीकुलम में चोड़ दिया गया I would say ये केस मेरे करीयर के वन उफ द तफेस्ट कैसे समें से एक था ये आपकी चालता है ये सब क्या है? अरे, जेंडर नहीं बदला है, सिर्फ लूप बदला है पर आप खोश में तो है अफिस के लिए लेट हो रहा है भी, आके बात करता हूं पर आप ऐसे ये अफिस जाएंगे क्या? सुनिये! सुनिये! पुजा? ये कौन था? वो अपके देवरी थे संचित भेया आप ऐसे? संचित भेया! पहले गन्नों बुज़रा और अब संचित ऐसा बढ़ताओ कर रहा है ये अचनक से हो किया रहा है ये सब माजी, मैंने संचित जी को पहले भी हमारे कमरे में बंदी लगाते हुए देखा था और इस बार तो उन्होंने हदी कर दी मुझे तो लगता है संचित भ्या में कई गन्नू की आत्मा तो नहीं है लतिका, क्या कुछ भी बोले जा रही है? हाँ, देखो अगर कोई आत्मा का चक्कर वक्कर भी है तो गन्नू की आत्मा उसे लड़की क्यों बनाएगी? मुझे तो नहीं कोई mental disorder लग रहे है सरीता, वो तिर्देव इंटरपाइस की रिपोर्ट सम्लिक करनी से तुम्हें, कितना टाम लगेगा? वो फाइल तो मैंने संचीत को दी थी, मैडम लेकिन आप कौन है जो मुझे से पूछ रही है? मजाग बनतो हो सरीता, मजाग तुम कर रहे हो किसी ब्यूटी कॉंटेस में पार्टिसिपेट किया है जो ये रिहर्सल चल रही है, साड़ी चाहिए तो मैं दूँ पट्टा तो पट्टा तो पट्टा इस चल लगए जा ये वो देखें दूँ पापा का इमूद दिखाने लाइक छोड़ा है उसने पारा क्यों मज़ा पुड़बार है ये जो की कुछ हो रहा है ना पापा इसके जिम्मेदार आप है मेरी वज़े से कैना क्या चाहता है तू आपको नहीं पता मैं कि पापा इसके ना होश उड़ गए ये क्या ये हदाईत प्रसकत अर संबल जा और ना अच्छनी होगा देखो ये मैना अपने पूरे होश में अपने जैसा भी हूँ ना मैं जैसा भी हूँ तो तो मेरे हाल पे छोड़ता संचित बातिका तुझे मजाक लग रहा है है तो तो प्रूम्स झाल लटीका ये फेहरिष्थ बड़ी तेजी से दो से तीन और फिर चार पांट छे साथ का क्रम लेकर ना जाने कितनों को निगलने वाली थी जो पुलीस के लिए एक ऐसी चुनोती बनने वाला था जिनकी उन्हें फिलहाल भनक तक नहीं हुई थी और इस केस केंद्र पे था संचित आखिर क्या वज़े थी जो वो एक औरत का भेज धारन करके अपना मजाग उड़वा रहा था पर संचित हमेशा से ऐसा नहीं था उसके जीवन का एक और परिवेश भी था यार एक तो कानपूर का ट्रफिक इतना हो गया ना सांस लेना मुश्किल कर रहा है एक्स्क्यूज मी ऐसे कैसी चेप हो रहे हो क्या मैं आपको जानती हूं सुरी यार मैं थोड़ा लेट हो गया बड़ मैंने ट्राई किया था इस इमें इस नहीं प्रास लें रिवाक्स एक बैट ता घुस्सा भी बढ़ती है यार दो, तीन, चार बच्चे हो फिरू अच्छा मतलब मुझे बेब से बहनजी बनानी की प्लानिंग है मैं पहले ही बता देती हूं शादी के बादना मैं अपनी जॉब नहीं छोड़ने वाली हूं और यह साडी, वाडी, मंगल सूत्रमूत्र यह सब भी नहीं पहननने वाली हूं ठीक, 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 पक्का, पक्का आपको कुछ बोलने का फायदा तो नहीं है, लेकिन मैं जानता हूं पुझा यह सब करके मैं तुम्हारा दिन दुखार हूं ना पर मैं मजबूर हूं इसी कौन सी मजबूर है आपकी? आपकी वाइफ हूं एकली साब मुझे तो बता ही सकते है ना एक सपना देखा था मैंने कैसा सपना? बहुत पुरा सपना पापा! पापा! या हुआ? पापा, अपने खेतों में आग लग गई क्या? हाँ पापा, सारी के सारी फदल जलके राग हो गई ए बगवान, कौन से जर्म का बदला ने रहा है नुक्सान पर नुक्सान हुआ जा रहा है पापा, जब घर का मर्दी अपने हाथों में चूडिया पहन के रहेगा तो पनवती तो लगेगी इना जब भी मेरे नई थाने में ट्रांसर होता है तो पेंडिंग केसों की फाइलों का एक बड़ा सा पुलिंदा मिलता है इतने हैं गौर इसाने में मुझे कोई भी पेंडिंग केस में लिए क्या वा कुमार राइट को ले लिए सर उस राष्टे से जाना ठीक नी कहते हैं मार चुड़े लगा साया यह क्या बखवास का साया सर दरहसल बात यह है कि इस इलाके में पिछले कई दिनों में कई मौते होंगे और सर एक परिवार के तो दो मेंबर साथ चुल रहे तो क्या फर मुदर केस पहली मौत की तो कोई रिपोर्ट नहीं हुई थी लेकिन सर जब दूसरी मौत होई तो हमें थाने में एक अग्यात आदमी का फोना आया उसने कहा कि एक लड़की का मुदर हुआ है हलो एक मिट तो की अब लो ऐं सुरी लेकिन आप लोग भी ललाशट का अंतिमस संस्कारँ नहीं कर सकते क्या सै ऐसा क्यों कह रहे सर आप सर आप हमें अंतिमस संस्कार कर सकतेrios अंतिमस का इतरो हुआ है नहीं सर्फ किसी ने आपके कान भर है सर ऐसा कुछ नहीं है सर मेरी भेंगे नैचुरल मौत हुआ सर आप हमें अंतिम सल्सकार करनें पहले ही बहुत देखे आप लोग हमारी बात यह कौन है सर यह मेरा चोटा भाई है संचित काफी लंदे टाइम से औरत के भेश में रहा था लेकिन सर पोस्टमर्ण में रिपोर्ट में यही आया था कि उसकी सदेंडर हाट अट अटक के कारण है जिस वज़े से यहां पर अफवा फैल दे कि उसने किसी चुडेल को देखा होगा What Nonsense Sir, Latika के भाई के बारे में क्या बता रहे था तू? जो अटों के भेश मरे था क्या है सर? क्या पहना है? मैं जानता तुम यह सब क्यों कर रहे और क्यों अपना मजाक उड़वा रहे पर तुम्हारी वज़े से मेरे ओफिस का माहौल भीगड़ रहे सर यह मेरी मजबूरी है आप ही बताइए सर आपने मेरे काम में कभी कोई कमी देखिया सर मेरा पहनावा मेरी परसनल चॉइस है लेकिन सर मैंने इस ओफिस में हमेसा दिल लगा कर काम किया इसीलिए इसीलिए मैंने तुम्हारा पिछला ट्रेक रिकॉर्ड देखते हुए तुम्हें पंदरा दिन का टाइम और दिया है ताके तुम पहले की तरहां नॉर्मल होकर के आफिस में आ सको और अगर नहीं आपा है ना तो I'm sorry मुझे तुम्हें जॉब से निकालना पड़ेगा जी सर्थ तुम्हें तुम्हें ना बताए मेरे घर पहुच गए तुम फोन के नुठारी मेरा तुम मेरी घर में कुछ जोगी अब मामी का यार ऐसे नाराज नहीं होते चोटी चोटी बात पर अब अगर शादी के बाद भी तुम ऐसे नक्रे करोगी तो मेरे तो दिमाग की दही हो जाएगी पड़ा नाजूब दिल है मेरा इतना प्रेशन नहीं जहल पाएगा मेरे नक्री नहीं जहल सकते शादी के बाद बिना जॉब के मेरे खर्चे जहल लो के अरे जॉब क्या मैं ऐसा बिजनेस शुरू करने वाला ना तुम्हारे इस घर से बड़ा पंगला होगा मारा सची और नीद तो क्या अन्मिका नमस्ते चाची ठीको मेरी खबर मत ले पहले तू अपनी खबर दे एक हफते के छुटी मांके गई थी तू एक मैने के बाद आ रही है तू देखो चाची जी बुरा मत मानना लेकिन जब से सुना लटी का दीदी ने चुड़ायल देखी थी तब से डर सा बैढ़ गया था लेकिन अप पेट तो पाल नहीं है इसलिए आ गई अच्छा वो आपको याद है न मेरे तंखा भी बकाया है हाँ हाँ याद है मुझे जा मेरा पुजागर साब कर दे पहले ठीक अरे जया तूम आ गई हाँ देदी वो किर्ति भाभी नहीं दिखाई दे रहे बहार गई है वो तू अपना काम कर दिव्यांशू अरे छोड़ो ना छोड़के तो तू चली गई मुझे और मुझे छोड़के कोशिक को पकड़ लिया तूने दिव्यांशू बात समझें की कोशिश करो भाया पर बहुत बड़ा करजा था उस परिवार का इसलिए मुझे उसके पल्ले बान दिया लेकिन तुमसे वफा अभी तक निभार ही हो ना कौशिक को छूने तक नहीं देती अच्छा अरे यहां इतना खून कैसे भाई फिर से कोई मौत हुई क्या अरे हां भी हां यहां पर मेरा मुरूगा मरा हुआ मिला है का? मतलब वो चुड़ल जानवरू को भी नहीं बख्ष रही अरे हर दिन इस घर में कुछ न कुछ कांड होता रहता है पता नहीं यह चुड़ल किस-किस को मारेगी तो क्या हो रहा है यहां अरे वो कोई ओर ठोड़ल नहीं इसी का बेटा है ए बहुत हो गया तुम लोगों का सारे इलाके में देश्टात फहलार किये निकलो बलना यहां से तु हाँ में हमारे घर से निकालियागा अरे मैं तुम सब पर तेल निकाल जूँगा यहां भगवाश कर रहा है तुम अरे मुर्ण खोया है मैंने मुर्ण चोड़ूगा नहीं यह अरशी से पहले कि उकिसे और को मढ डाले चल लिगाए नहीं चल आए नहीं नहीं चल अहे पर दूब नहीं चोड़ूगा नहीं मैं किसी को भी बेटे बेटी तक पहुंचा जूँगा गड़ा देख लूँगा इक को आगा देख रहा है क्या महौल बन गया तेरी वज़े से अपन तेरी वज़े से बचे हैं सब लोग वरना सब के सब मर जाते हैं अरे उस महले की रोज की कहानी है अगर कोई खून खराबा नहीं हुआ तो जाने दे रैसे भी वहां का रोज का काम है है क्या वाननद कुछ नहीं सार को कॉंस्टेबल शाम पैट्रोलिंग के साथ उसे पता चला कि उस महले में एक मुर्गा मर गया है जोड़ल के प्रकॉप सर महले वाले आलोग की बेटे को तुनल बता रहे हैं जबसे मुझे इस केस के बारे में पता चला है तब सी अजीव लग रहा है कहीं ऐसा नहों इस अंधविश्वास के चलते कोई बड़ा कांट हो जाए और बार डिपार्टमेंट पहा जाए इस केस को बिल्कुल आइकली मत कि आकम है महा हुआ हूँ ज sour OS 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 मुझ से क्या फाइदा है तुझे वो लतीका तो अपर पहुंच गई न अब आगे कोई काम नहीं करने वाली में ते रहा सुन तुझ से कुछ करवाना भी नहीं है ठीक है मेरे पैसे निकाल कौन सा पैसा चल हट हो मेरे पैसे दे ज्यादा चर भी चड़ गई है तेरे को जिस रात लटीका की मौत हुई थी उसके अगले दिन से घर के मेट जया ने काम पर आना पना जिया सर फैमिली ने बताया था कि कि वह चुट्टी लेकर गाउं गई थी मैंने जैसे फोन बे बात की थी उसने कंफर्म किया कि वह चुट्टी लेकर ही गाउं गई थी वह गाइब नहीं हुए थी फिर लटगा की पोस्त मोड़म रिपोर्ट आने के बाद किसी पर शक करनी कि कोई गुझाईश ही नहीं करने लगे सर बोलग आपसे मिलने की जिद कर दें है कि परणाम करते हूं गया देखकर अच्छा लगा अभी तक जिन्दा है आप तो क्या समझे तुने मेरे बेटा बेटी को मारा है ना तुम साबित करके दिखाए देख मेरा सगा भाई है इसलिए चुप बैठा हूं वर्डाप तो बड़े बाई होने का फर्ज निभाई है ना देदीजे मुझे तो चाहिए बाबाई होने का फर्ज निभाऊं साब आप लोग ही कुछ किजिए कुछ उडेल और कोई नहीं आ लोग का बेटा संचीती है क्यों बाई लोग आए लोग एक आप उन पर सक्ती बारती है तेखें अभी आप लोग अपने घर जाईए मैं देखता हूं ठीक जाब पापा पानी लिजे पापा किसने किया आई है पापा बता क्यों ने रहे किसने किया आई है शुक्रमनाओ की जान बज़के उस आत्म को कंट्रोल कर लिया मैंने तो अप अच्छे का फोड़ा धिमाग खिसक गया और कोई बात नहीं है आप भी सर मौले वालों की बातें सुनकर के भूठ चुड़ायल पर विश्वास कर रहे हैं तेखें मैं तो इन बातों पर बिल्कुल विश्वास ने करता हूं पापी पापी अडिया पीडिया पीडिया आप हमें हमारा काम करने दीजिए और पहले ही बताइगी कि आपको माते पर चूट के से लिए क्या हमारे आने से पहले हैं किसी के साथ आपने जगडा हुआता है प्रिश्वास कोई जगडा नहीं है मेरे बीभी है सर मुझे आप अंदर नहीं जा सके भी समानी इनको पाप अड्वार मैंन है एक्स्टर्ण एंजरी नहीं अफ लेकिन परिवार में एंधरी मौत है जो भी ही अब बूल रणेरी आ dispare अज़ा रहा हा हुआ घ्रास मिली है हम इसको बिल्कु लाइट ली नहीं सकते हैं नहीं सर्ष नहीं पहले किसी भूत पर होसा नहीं करता था जाग तुम इस तरह से जनाना भेश्मेरा नाचोड़ो कर दिया। सबुए अपने परिवार को बचाने के लिए कि अगिए हैं। तो भी मातों चलिए गई तुमारी। उपायो उपाया कैसे सूचा तुमें इसी तंत्रिक वंत्रिक के चक्कर में। कोई तांत्रिग्वांतिक नहीं है साँ आप लोग पुसामाज कि इनी नहीं मैं सिर्फ आपने अपने अपने गर वालोगों बचाना जाते हैं अपने सब एक गंड़ा पहले तो सब कुछ ठीक था मामी पूजा करने बैठे थी और अपर अचानक ये सब ये सब क्या हो गया मुझे मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है सा आपके गर में जो मेड काम करती है वो कहा है जया सब मामी पूजा करने बैठी थी जया तो कभी चली गई थी सब मैंने जया के CDR निकाले तो उसमें राजन नाम के लड़के का नंबर मिला और सब्राइजिंग गाती है कि मैंने पहले जब लड़का के CDR निकाले कुछ तो उसमें भी इसी राजन का नंबर मिला था है कौन है राजे ये लड़का का कॉलिज का दोस्त है सार लड़का की मौत के वक्त मैंने इससे भी इंक्वारी की थी मौत की मौत से पहले आकरी बात तूमारी हुकी होई ते ना लड़का के सान भाज सार इसने काता कि लड़का के साथ इसका अफ्यर चल रहा है लेकिन सर लड़का की ऊस्मांटम रिपोर्ट में मॉर्डर का फाल पलेी तो मिला ही नहीत था लेकिन लेतिका के घर की मेल, लेतिका के बरकेंड के टच में क्यों थी? इन सब सवालों को जोड़ने की कुश्च निंगे तुमें? पिनिप, वो समार्टम रिपोर्ट चाहे कुछ भी थी, पर इन सवालों को कैसे नज़र अंदास कर गए? बलाओ जया को, और आजन को रूँ अभी अभी माजी की मौत हुई और तुम कहरो कि तुमसे मिलने आजाओ, अभी कैसे अंकल सकती हूँ मैं? देख, बहुत कुमारी है तुम मुझे, ये कांडोने से पहले ही भागाना था न माहा से? अपनी अकल लगा ना, बंद करो, अगर मैं अभी घर से भागी ना, तो पूरा शक मुझ पर आजाएगा, समझते क्यों, हाँ, ठीक है, ठीक है, देख लेना, हाँ, ठीक है, ठीक है, अच्छा, इससे बात करे थी? भाई से, मेरे भाई को ना, माजी की मौत का सुनके बहुत बड़ा धक्का लगा है, पर वो अभी कॉल काता मैं ना, तो आ नहीं सकता है, साब मैंने कुछ नहीं किया, वो तो राजन मुझसे लटीका के पहनेवे कपड़े मंगवाना चाहता था, इसलिए मुझसे मिला था, और साब, मैंने इसे लटीका के पहनेवे कपड़े लाकर दिये थे बस, लटीका के पहनेवे कपड़े हैं, क्यों, साब मुझे नहीं मालू, उसने मुझे पैसे दिये, और मैंने लटीका के कपड़े चुरा कर उसको दिये थे, साब मैं सच बोल रही हूं, इसके अलावा मै कुछ नहीं जानक्ति साब देखो अगर सुच्छ बिच राजन गाइब हो गया यह चूट बोल रही है कहां है राजन का है मेरी बेटी अंकल मेरी बेटी का है अना मिका तुब लोग इंदर देखो अना बेटी के अना जिए बेटी के नहीं तुब लुट है पुछ बेटी की अना जिए पारी के अना जिए इसे भी मुश्वर्ट नहीं माना जा सकता है लगिए कि पॉस्ट्वाटर्य रिवाट भी बिल्कुल ऐसी ही थी मतलब पीटी की तरह मा भी मरी जहां सर और अब तो महले में यह बाउड रही है कि लत्गा की तरह उसकी माने भी किसी चोडल को देख लिया होगा और उसने अपने प्रांट छोड़ दिये यह केज जैसा दिख रहा है ना जैसा है नहीं मुश्कल तो यह है जार कि आप किस बेसिस पे हम इसे एक मर्डर किस मान सकते है यह भी कम सफिशिस नहीं है कि बेटी और माँ जिपकि दोनों में से किसी को भी हाट की कोई प्रबलम नहीं थी अगर हम मान भी लें कि यह मर्डर नहीं है तू राचन राचन क्यों बैद है सब सर मैंने अलोग के परिवार के बारे में सब कुछ बता किया है सब तीन साल पहले तक वो लोग शहर में रहते थे सर वो लोग वहां पे जॉइंट फैमिली में ते इसमें आलोग और उसके छोटे भाई शाश्वत का परिवार सर अलोग और शाश्वत ने एक बिजनस शुरू किया था सर अचानक से अलोग अपने परिवार को लेकर बिजनस और शहर दोनों छोड़कर गाउं में आ गया और वहां आकर खेती बाड़ी करने लगा अलोग का अपने भाई के साथ कोई जगड़ा सर ऐसा लग तो रहा है क क्योंकि सर अब वह बिजनस अलोग के चोटे भाई शाश्वत के नाम पर लेकिन सर एक बाद बहुत आजीब पिछले एक साल में अलोग की खेतों में खड़ी फसल जला दी गई है सर उसके खिलाफ अलोग ने कभी भी कोई कंप्लेंट फाइल नहीं कि अलोग के चोटे भाई के बारे में सब कुछ पता करें और अलोग से भी मिलना होगा साथ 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 सखेतों के पास एक लाश मिली इसके पेट को बुरी तरा से नोच के भड़ा गया सर आसपास काफी जंगली रिया हो सकते है किसी जंगली जानवर नहीं कि नहीं कुछ आनवर नहीं बलके हमें बठकाने की जाल भी ए सकते है कि जोटी मौद है कि कुछ बढग गया है वसल के बीज लेने गया था कौशिव और अचानक से अचानक से कुछ नहीं हो रहा है या लोग जी जो भी हो रहा है पिछले 11 साल से हो रहा है पहले आपका छोटा बेटा कर लो आपकिसी पर शुक भी जाहीं नहीं कर रहे है गम्मू लतिका और शांती की मौत में तो शक करने जैसा था क्योंकि उख भर में रहते हुए ही अँए अपकी बेटी लतिका का एक राजन नाम के जट्के के साथ अफयर चल रहा है और राजन अपकी पत्मी के मौत के बात से गाया पर नहीं आप ही सन्चीटित का मेरी बेटी लेटी लड़के से अलोग जी क्यों हां के मुन्हे बेटे हैं हॅ करी में इसा तो उन्ही है कि अब जानते हैगि है यह सब हो रहा है गवा का मचला बीटा संचीत कर रहा है कि अaff इसकोWatch इसको बेचानी कि कोशियों कर رہा है। नहीं नहीं एसा दिया और अच्छोड़ा भाई साशू इसके साथ तो आपका जगड़ा भी बादा इसके श्क्राइब भी श्क्राइब आपको पहले नहीं था लेकिन अब ख्याल आ रहा है कि शायद उसने इसको कोशिक को जबकि उसने जाल साजी से मेरा पूरा व्यापार तड़त लिया आपका बेटा संचिर किसकी आत्मा की बात करता है यो तो पता होगा आपको मुझे तनी मालूब साफ पता नहीं उसे क्या हो गया है तेखिया लोग जी अगर आप हमें नहीं बताएंगे तो हमें संचिर से हमारे तरीके से उड़वाना प्लेगा सर आप मेरी बात सुनें सर अब बेफुजूल उठा के लाएं सर संचिर देख यवी बुछना तेरे से सर सच बोलना नहीं तो ऐसी रास लीला रचे की तेरे साथ तेरे हाथ पर सब टूड़ा है तर मार दो मुझे सॉश पर सीभवाना बात सुड़ना नहीं अई कॉन आत्मा कोई नहीं कौन अतमा है वो यह दो सुन लेगे सर मुझे नए एक हात्मा दिख्ति आगने अगर मैं अगर मैं इस तैयार ओके नहीं हुंगा थो तो सब को मार दे की सर。 पर तू तु तह से तईयार हो के बहूत जिनों आज भुम रह है और यह के बाद एक आघ एक मर रहे हैं अझाdy आ तेरी परिवार में चेसा तो निये के तू आवरा भिए Bend another curry कूए मैं क्यू मार ओंगा संस्अ Bless मैंने नहीं मारा सर है कि भुल हो जाती है कंभी कंभी सब का सिर्धा जैसे जैसे तैहारूने में या अंगुठी पहना भूल या ये कान का पहना भूल जा या लेकिन अब सर्ब्सर मुझे सब या दयाता है सर मैं अभी अभी सब शेफ एसर अभी हब अभी कोई नहीं हम सर कौशी की पोस्पंडब रिपोर्ट की मुताबिक पहले उसके पेट पर किसी धारदा रहत्यार से वार करके उसा मारा गया उसके बाद उसके पेट को फाड़ा गया उसके पेट में नाखुनों के टुकड़े मिलें सार फॉरेंसे का मानना है कि वो नाकुनों के टुकड़े किसी जानवर के ने बलकि इनसान के हैं तेके ये भी तक कन्फरम नहीं हमें इस केस के हर पहलू को इंवेस्टिगेट करना होगा उसके बास सब कुछ कन्फरम हो जाए देखें ना तो मैंने अपने बड़े भाई अलोक के साथ कोई बुरा किया है और ना ही उनके परिवार में होने वाली मोतों से मेरा कुई लेना देना है उस बिजनस में अलोक का जितनों हैस्सा था बैने उसे दे दिया था लेकिन वो गाओं वाले मकान पर कबज़ा की हुए थे इसलिए उस मकान से निकालने के लिए ये आत्मा वात्मा का चक्कर रचा तुमने है मैं ऐसा क्यों करूंगा तेवर बहुत है साश्वत के ऐसा कॉन्फरेंस दिखा रहा जैसे इसके खिलाफ कुछ साभी तो नहीं हो पाएगा पता कम जितन कोशिका मटर हुआ था यह यह इस से जोड़ा कोई आद में उस एरिया में था क्या जी जर लेकिन सर इसमें मुझे एक और एंगल देखा दिया रहा है इस कीर्ती के सीडियार देखे मैंने यह दिव्यांशू नाम की एक लड़के के साथ काफी टच में थी है कौन दिव्यांशू शादी से बले कीर्ती के साथ इसका अफ्यर चल रहा था और शादी के बाद भी पती के रहते हुए कीर्ती इसके साथ काफी टच में है पापा, आपने सुबह से कुछ नहीं खाया, चलिए कुछ खा लीजिए. जी? केर्थी कहा है, उसने बुलाईए, बड़े साब ने बुलाईए. केर्थी भाभी तो मार्केट गई हुई है. एक केर्थी अचानस से लाय भू लेखा है, उसका फोन ही बंदा रहा है. दिव्यान्शू से लेकर केर्थी के माईकेट और उनसे जुड़े हर इंसान को पुलीस खंगाल चुकी थी. लेकिन कीर्थी के गायब होने का रहस्य पता ही नहीं चल रहा था. वहीं लतिका के बॉइफ्रेंट राजन के गायब होने की पहेली भी पुलीस को उलजहा रही थी. आलोक का भाई शाश्वत भी प्राइम सस्पेक्ट था. लेकिन एक के बाद एक हो रहे इन कतलों का राज और भी गहरा होता जा रहा था. अफवाएं और भी गर्म होती जा रही थी. कि ये कतल कोई इंसान नहीं, कोई आत्मा कर रही थी. सर, पापा रात पर रोते रहे. उन्होंने रात को काना भी नहीं खाया. मैंने कभी सबने में भी नहीं सबचाथा, कि पापा सहर का लेंगे. तो तुम ये अक्लिर कर रही हो. कि हर्थ आनि बलके आत्मत्या है. कि यशा तो नहीं कि अपने बचाने के कोश्छिश कर रहे हैं. अई, सर. कोई नहीं बचेता है. अम सबको मार देगें. सच्छे था कुछ नहीं होगा. मैं चहारा हूँ, अब लोग राजन को खाणवाह में डूपरी में लीय है, कि वह पासी के गाउं में अपने एक दोच चुपा हुआ है साहब, मैंने कुछ नहीं किया साहब, मैं तो लतीगा से प्यार करता था वह कपरें तो मेंने इसलिए है सब तक लाटिका को हाइसिल कर सकते हुप है उसने मेरे से बेकआदा साब फरी एक दिन मैंने इंटर्नेट पे वश्री करन्विधा बारे मेंदा इसमें लिखा था तुकि आप किसी के कप्रों से उसको व्रशीगाूद कर सकते हो तो बॉश्री सर, सर, यह आलुक की पोस्ट मोटम रिपोर्ट रिपोर्ट के मुताबिट, उसकी मौस जहर खाने सही हो लिया, अब यह जहर उसने खुद खाया, या किसी नों से जबरदस्ती खिलाया, बस यह कंफर्म नेंगा, इस वक्त घर में सिर्फ दो लोग थे, संचित और पुजार, इसकी काम इंदोलों ने किया होगा, शाथ है कोई बाहर से आया, अभी तक यह एंक्वाइरी में आया, वहाँ किसी संदिक्ति के देखे जाने की इंफोर्मेशन नहीं मिलिया से, पर मैंने संचित के बार में पता किया, आलुक जब शेहर में रहता था, तो संचित उनके पूजा अनहाथ है, तो संचित की जिन्दगी में कैसे है, इससे भी जादा चौकने वाली बाद तो ही असारा, कि मैंने संचित के बारे में उसके कानपूर के दोस्तों से बता किया था, संचित का कानपूर की रहने वाली एक लड़की के साथ अप्रचला था, अनामिका ना उस उस लड़के के चकर में अपने बाप को अच्छा नहीं किया वेटी, तो नहीं हमें पूजा नाम की लुटी के बारे में आप से बुचार कारी चाहिए, जो आपके इसी अनाफास्तों में पने बढ़ी है ये, ये है पूजा जी, ये पूजा यहीं पली बढ़ी है, लेकिन इसकी मौत तो काफे पहले होई थी सर्थ मौत? ऐसा कैसे हो सकता है? ये पूजा पिछले तीन साल से संचित नाम के आदमी की वाई बन कर रह रही है ये कैसे हो सकता है सर्थ? इसकी मौत तो एक एकसिडेंट में तीन साल पहले होगी थी हाँ, प्यार करती थी वो संचित के साथ और उसके लिए उसने मुझे छोड़ दिया आपकी बेटी ये नामे का? है का? बालो में लेकिन जब से वो उस लड़के के साथ भागी है उसकी शकल देखने के लिए तरस गया तुम कह रहे हो अनामिका तीन साल से गया वे और मैंने अनाथ आश्रम के रिकॉर्ड्स चेक किया थे उसके हिसाब से पूजा एक एकसिडेंट में तीन साल पहले हिमारी गई तो सर, जिसके साथ संचित का परिवार रह रहा था, वो पूजा ही थी? या कोई आंत्मा? लेकिन संचित की पहली बीवी अनामिका कहा थी? और कीर्थी वो कहा थी? सर, संचित की पोस्ट माण बर्कोट, सर, इसकी मौत सर पर गहरी चोट लगाए और सर, उसके बलड में ड्रग्स के ट्रेसिज में मिले हैं और अंस्ती का गहना है कि वो काफी लंबे टाइम से ड्रग ले रहा होगा अनामिका उसकी जिंदकी में आई अनामिका कहा है अभी तक पता नहीं चलाए और पूजा भी एग रहसे बनी वही है और किर्थी की कहानी भी को समझ में आ रहे है पूजा के कॉल रिकॉर्ड में एक नंबर है जो अक्सार अनाथाश्रम वाले एरिया में एक्टिव रहता है जाहिर सी बात है कोई आत्मा तो फोन करेंगी नहीं कि अनाथाश्रम वाले कुछ हमसे चिपा रहे हैं असुचार कानपूर पूलिस एक इंफॉमिशन मिलिया जो बहुत ही चौकाने वाली है अन्यमेगा के पिटाश्रिवेंदू की एक और बेटी है पॉमिला जो केनेडा में रहती है और यह पॉमिला कोई और नहीं पूजा ह कि पूजा तीन साल पहले कानेडा से इंडिया ही है और अपकानपूर पूलिस से पता चला है कि इसको दो बारा से केनेडा का वीजा मिला और इसके साथ सर इसके बाब श्रीदू को भी अज़िए मेला उतल इस दोनों बाब बेटी करेदा बागने की प्रात में है श्रीवि कि इसके से इसके स्वाश्ट किया है को आए पारा स्वाश्ट क्या में रूज्यू स्यूनों बाब बेटी बलू स्टार होटल मे उकेते हैं थोड़ी दिए पहली होटल के निकले हैं कैप में जी बाहने हैं सहरे पूजा उर्फ पलोमादास तुम्हारे अनाथ आश्यम की डिरेक्टर से मिले हम बताया इसमें तुम्हारी आत्मवाली बात पर हम विश्वास कर लेंगे तुम मुझे अंदर करवाना चाहती हो गया कर सजाई कुछ नहीं होगा सोच लो माला मालो चाहोगी तुम्हारी तरह तुम्हारी बेन अनाविका वो भी संचीट्की पर गिए लेकिन कि लेक्म हो कहा था संचीट्क ने उसे अनामिका से शादी के और फिर उसे छोड़ कर चला गया अनामिका मेरी बात समझेटी कोशिश करो यार एक तो तुम छोड़ी छोड़ी बात पर गुस्ता हो जाती हो मेरी चाचा ने पापा का बिंजन सतिया लिया है अभी बापा ओल्लेडी टेंशन में कैसे बता हुने कि हमने शादी कर लिया मैंने तुम्हारे लिए अपने पापा को छोड़ दिया और तुमने अब तक अपने घर पे ये भी ने बताया कि तुम शादेश उदा हो उनने मुझे धोका दिया अनाम मिका ने मुझे कई बार फोन पर बताया था कि संचित उसे दोका दे रहा था संचित की वज़े से मेरी बहन ने सुसाइड किया था इसलिए मैं संचित से बदला लेना चाहती और पलोमा ने मुझे कॉल कि और सब कुछ बता दिया और फिर हमने एक प्लैन बनाया और प्लैन किया कॉड़ी मैं इंडिया आई पूजा बनकर संचित की लाइफ में एंट्री किया संचित कहता था कि उसको आत्मा दिखाई देती है कैसे? यह भी मेरा ही आइडिया था मैंने कर्टब करने वाली लड़की को हायर किया था कर्टब करने वाली लड़की? हाँ क्योंकि मुझे एक ऐसी लड़की चाहिए थी जो फूर्ती से जम करके एक जगे से दूसरी जगे जा सके और संचित को लगे कि अनामिका की आत्मा है हाँ पुझा पलोमा ने उसे यकीन दिला दिया था कि उसे आनामिका की आत्मा दिखाई दिखनी और फिर उसके भाई को खतम कर दिया करनू मरा, तो जूटी अनामिका की आत्मा का साया, संचित से कहने लगा कि अगर वो औरत बन कर रहेगा, तो वो और उसकी फैमिली मरेंगे निए, जिन्दा रहेंगे, हाँ, क्योंकि मैं पूरी दुनिया के सामने संचित का तमाशा बनाना चाहती थी, उसकी पूरी फैमिली क खतम करके, सिफ राप को लगे, कि ये सब कीरती ने किया है, आलो कर संचित को भी तुमी ने मारना तो में उन दोनों को भी चाहती थी, पर पहले बापने सुसाइड कि गामा तो काफी गया तुम्हें, ये सब करने के भी जाहिर सी बात है, बहु सारे पैसों के भी जरुद पड़ी होगी, उसका अब इंद्जाम हो गया था, जीवन राम मिल्डर उस गाउं में एक हाउसिंग आप्डेक्स लना चाहता था, लेकिन आलोक समेत गाउं के सारे लोग अपनी जमीन बेशना ही नहीं चाहते थे, मैंने बिल्डर को यकीन दिलाया, कि मैं इस इलाके कि इसी सस्पेंस थ्रिलर नॉवल के प्लोट से कम नहीं है, लेकिन अपराद की योजना बनाने वाला दिमाग भी अक्सर अपनी कल्पना को एक हकीकत की शकल देने की कोशिश करता है, लेकिन कहते हैं न, अपरादी चाहे जितना भी शातिर हो, क्राइम नेवर पेज, अब मैं हम सब एक मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं, कृपिया मास्क पहने, सैनिटाइजर का इस्तमाल करें और उची दूरी बनाए रखें, देखते रहिए, क्राइम पेट्रोल सतर्क, जाए हिन! क्राइब पेज़